नमश्कार दोस्तों, घर में यहां गाड़ दे गोमती चक्र हो जाएंगे अमीर दोस्तों, हिंदु धरम में सभी लोगों के घरों में गोमती चक्र पाया जाता है तंद्र शास्तर दे लेकर वास्तु शास्तर तक सभी में इसके विशेश फैदे होते हैं अब आज हम आपको बताने जा रहे हैं गोमती चक्र के चमतकारी टोटके दोस्तों, अगर आपके घर में किसी वेक्ती या बच्चे को बार-बार नजर लगती है तो उसे किसी ऐसे स्थान पर ले जाएं जहां कोई आता जाता ना हो और फिर तीन गोमती चक्र को उसके उपर से साथ पार उतार कर अपने पीछे की और फैंक दे और पीछे मुड कर न देखें इससे उसकी नजर उतर जाएगी और कभी भी नहीं ही लगेगी अब आगे आपको निरंतर आर्थे खानी हो रही है तो सोंबा को ग्यारा अभी मंतरित गोमती चक्र को हल्दी से तिलक लगाएं और शंकर जी का ध्यान करके पीले कपड़ी में बांद कर पूरे घर में गुमा कर किसी बहते हुए जल में परवाहित कर दे इससे आपको बहुत ही धनलाब होगा अब अगर आपके घर में कोई बच्चा शिक्र ही डरता है तो मंगलवार को अभी मंतरित गोमती चक्र पर हनुमान जी के दाएं कंदे का सिंधूर लेकर तिलक कर किसी लाल कपड़े में बांद कर बच्चे के गले में पहना दे इससे आपका बच्चा जो है वो डरना बंद हो जाएगा अगर आपके वैपार में किसी की नजर लग रही है वो अच्छा नहीं चल रहा तो ग्यारा अभी मंतरित गोमती चक्र और तीन चोटे नारियल को पूजा करने के बाद पीले वस्तर में बांद कर मुख्य द्वार पर लटका दे इससे आपके वैपार को किसी की नजर नहीं लगेगी दोस्तों अगर आपके हाथों से खर्च अदिक होता है पैसा रुपता नहीं है तो प्रत्रम शुक्र वार को 11 अभिमन्ति गोमती जक्र को पीले कपड़े में बांद कर पीले कपड़े पर रखकर माता लक्शमी का सिंबरन करके वितीवत पूजन करें और फिर दूसरे दिन उन में से चार गोमती चक्र उठाकर घर के चारों खोनों में एक एक करके दबा दें और तीन गोमती चक्र को लाल वस्तर में बांद कर धन रखने के स्थान पर रखतें तथा तीन चक्र को पूजाय सल पर रखतें इसके बाद बचे हुए एक चक्र को किसी मंदे में अपनी समस्या निवेदन के साथ भगवान को अर्पित कर दें इससे आपके सभी जो है रुखे हुए काम बनने लगेंगे और आपको कभी भी पैसों की कमी नहीं रहेगी धन्यवाद दोस्तों